तो आज की वीडियो हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से Invertebrates के अंदर Respiration की प्रोसेस होती है। पिछली वीडियो में हमने बहुत अच्छे से क्लियर किया था Excretion की प्रोसेस को किस तरीके से Invertebrates के अंदर होती है और कौन सा ऑर्गन एक्सक्रेटरी ऑर्गन के रूप में Invertebrates के अंदर वर्क करता है। आज की वीडियो में उसी के आगे के टॉपिक Respiration को देखेंगे और किस तरीके से Respiration की प्रोसेस Invertebrates के अंदर होती है और रेस्पिरेटरी ऑर्गन के रूप में उनके अंदर कौन वर्क करता है। पिछली वीडियो में हमने उस रेस्पिरेटरी ऑर्गन के बारे में भी समझा था कि Invertebrates के अंदर ये कुछ फॉलोइंग टाइप्स के रेस्पिरेटरी ऑर्गन के रूप में वर्क करते हैं, जहाँ पे हमने उनके बारे में समझा था, बॉडी सरफेस देखा था, फिर गिल्स देखा था, फिर ट्रैकिया देखा था, और ये आपका एक बुक लंग्स भी होता है, उसके थ्रू भी वो Respiration की प्रोसेस देखने को मिलती है। तो फिर क्या ही कहने, आइए टॉपिक को देखते हैं। अब तक हमने तेजी से टॉपिक को देखा था, अब जरा प्यार से धीमे धीमे समझेंगे, अच्छे से एक एक टॉपिक में डूब के समझेंगे तभी ना समझ में आएगा, वैसे कि थोड़ी ना आएगा, ऊपर ऊपर से करके चले जाएंगे तो फिर गहराइयों में कौन जाएगा। आइए देखते हैं। अब जैसा कि आपको भी बहुत अच्छे से पता है कि Invertebrates के अंदर बहुत सारे फाइलम आते हैं और उन बहुत सारे फाइलम्स को ही हमें देखना है। जैसे हमारा एग्जाम्पल के तौर पे पहले Porifera आता है, मान लीजिए Porifera नहीं आता, पहले प्रोटोजोआ आता है, तो वो प्रोटोजोआ वाले पार्ट को देखेंगे, फिर Porifera वाले पार्ट को देखेंगे, फिर प्लेटी हेलमेंथिस वाले पार्ट को देखेंगे। बात किसी की भी करें, इन तीनों के अंदर अगर बात की जाए तो कोई एक स्पेसिफिक एक्सक्रेटरी ऑर्गन या स्पेसिफिक आपका कहा जाए कि, अ, रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता है। स्पेसिफिक मतलब कोई खास रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं पाया जाता है जो Respiration की प्रोसेस में हेल्प करता है। बारी बारी समझाता हूँ क्यों आपको परेशान करना। पहले सबसे पहले बात करते हैं प्रोटोजोआ की कि इसमें किस तरीके से Excretion, माफ कीजिएगा पिछली वीडियो में Excretion बोल बोल के मुंह पे चढ़ गया है, Respiration की प्रोसेस होती है, उसे देखते हैं।
जैसे कि आप सभी को पता है कि बैक्टीरिया हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ये सब आपके सिंगल सेल यानी कि यूनिसेलुलर होते हैं, एक सेल से बने ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। और इस तरीके के ऑर्गेनिज्म के अंदर जो Respiration के लिए कोई एक विशेष, एक स्पेशलाइज्ड ऑर्गन नहीं होता, कोई एक विशेष अंग नहीं होता जिसके थ्रू वो Respiration की प्रोसेस कर सके। तो जो ऐसे जीव होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, प्यार से समझिएगा, उनके अंदर Respiration की प्रोसेस किसी ऑर्गन के थ्रू नहीं होती है, उनके पूरी बॉडी से Respiration होती है, ठीक है, बात समझ रहे हैं। यानी कि ऐसे ऑर्गन्स के मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म के अंदर किसी प्रकार के कोई एक्सक्रेटरी, माफ कीजिएगा, रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं होते हैं। वो एक्सक्रेटरी रेस्पिरेटरी एकदम परेशान हो गए हैं, एकदम एक जैसा वर्ड हो गया हमारे लिए, इतना ज़्यादा Excretion बोल बोल के ना सनक गया है दिमाग। माफ़ कर दीजिएगा ना, दिल की गहराइयों से माफ़ कर दीजिएगा, वैसे माफ़ नहीं होगा तो छोटा बच्चा समझ के माफ़ कर दीजिएगा। आगे देखिए क्या होता है कि इनके अंदर Respiration की प्रोसेस करने के लिए कोई स्पेशलाइज्ड, कोई एक विशिष्ट, एक कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता है। तो इस वजह से ये अपने बॉडी सरफेस के थ्रू, या आप कह सकते हैं कि पूरी बॉडी से Respiration की प्रोसेस करते हैं। अपनी बॉडी सरफेस के थ्रू ये गैसेस को एक्सचेंज करते हैं, ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं, CO2 को बाहर करते हैं, उस तरीके से ये प्रोसेस होती है, ठीक है।
ऐसे समझिए कि ये पूरे टाइम कंटिन्यूअसली अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कनेक्टेड होते हैं, पूरी तरीके से अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, बाहरी वातावरण से पूरे समय कांटेक्ट में रहते हैं और वहाँ से उसी तरीके से डिफ्यूज़न की प्रोसेस के थ्रू ये लोग ऑक्सीजन को ऑब्टेन करते हैं और आपके सी ओ टू को बाहर रिलीज कर देते हैं। इस तरीके की प्रोसेस होती है और इसमें यह प्रोसेस इनकी बॉडी के थ्रू, इनके बॉडी सरफेस के थ्रू होती है, जो मैं, जो कि मैंने आपको बहुत क्लियरली समझा दिया, बता दिया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपको भी पता है कि प्रोटोजोआ के अंतर्गत एक्सक्रेशन की भी प्रोसेस इसी तरीके से होती थी। इसमें कोई एक्सक्रेटरी ऑर्गन नहीं होता था, कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गन नहीं होता था जो वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर कर सके। उसी तरीके से इसमें कोई स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन भी नहीं होता है जो श्वसन की क्रिया में, सांस लेने की क्रिया में हेल्प कर सके। इसी वजह से ये पूरी अपनी बॉडी सरफेस के थ्रू ये काम करते हैं। उम्मीद करता हूँ चीज़ें समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से आपको नमस्कार। तो यहाँ पे आपकी पहली कहानी खत्म होती है। बात करते हैं दूसरी कहानी की जो इसी से मिलती जुलती है, नाम है Porifera. उसके अंदर भी कोई विशिष्ट ऑर्गन नहीं होता है, कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गन नहीं होता है जो Respiration की प्रोसेस में आपकी हेल्प करे। तो जाहिर सी बात है इसमें भी कहीं ना कहीं से बॉडी सरफेस का ही नाम आएगा, ऊपरी मेम्ब्रेन का ही आएगा, बाहरी मेम्ब्रेन का ही आएगा, जो ही वही तो करेगी, वो नहीं होगा तो इनका गुजारा कैसे होता। बस वही हाल है। चूंकि हमको पता है कि Porifera के अंदर पाए जाने वाले जो मेंबर होते हैं, उस फाइलम के अंदर पाए जाने वाले जो मेंबर होते हैं उसके हम स्पॉन्ज के भी नाम से जानते हैं।
इस वजह से यहाँ पे स्पॉन्ज लिखा गया और बताया गया है कि special respiratory organ are absent, यानी कि स्पॉन्ज के अंदर या Porifera फाइलम के अंदर जो स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो अब्सेंट होते हैं। गैसियस एक्सचेंज, एक्सचेंज माफ कीजिएगा occurs by the simple diffusion between the cells of the sponge and the current of water, यानी इसमें जो गैसियस एक्सचेंज है वो सिंपल डिफ्यूज़न के तहत होता है। यानी कि जिस तरीके से जब पानी स्पॉन्ज के अंदर आता है, जो ये करंट ऑफ वाटर है या फ्लो ऑफ वाटर है, तो उसी के साथ साथ वाटर के साथ साथ ही जो ऑक्सीजन है वो भी हमारी बॉडी के अंदर आता है। तो मतलब हमें पता है कि स्पॉन्ज की बॉडी पे बहुत सारे ऑस्ट्रिया पाए जाते हैं। ऑस्ट्रिया का मतलब क्या है, बहुत सारे सूक्ष्म, बहुत छोटे-छोटे होल पाए जाते हैं और जिसे हम ऑस्ट्रिया के नाम से जानते हैं। स्पॉन्ज की बॉडी पे बहुत सारे होल पाए जाते हैं जिसे हम ऑस्ट्रिया के नाम से जानते हैं। उसी ऑस्ट्रिया के थ्रू पानी अंदर आता है और उसी पानी की सहायता से या उसी पानी के साथ ही आपका जो ऑक्सीजन है वो भी, अ, स्पॉन्ज की बॉडी में आता है और फिर वहाँ से ऑक्सीजन बॉडी के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और जो सी ओ टू है वो वापस से उसी पानी में डाल दिया जाता है और वो पानी के साथ ऑस्कुलम के थ्रू स्पॉन्ज की बॉडी से बाहर निकल जाता है। इस तरीके से इनके अंदर गैसेस एक्सचेंज की चीज़ें या प्रोसेस होती हैं। वही चीज़ यहाँ लिखी गई है, oxygen dissolve in a water and taken by diffusion through the general body surface and carbon dioxide is given out. ठीक है, आपका जो घुला हुआ वाटर में घुला हुआ ऑक्सीजन होता है वो उसको टेकन कर लेता है, ले लेता है बॉडी सरफेस के द्वारा, और फिर जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड है उसको बाहर कर दिया जाता है, आपका ऑस्कुलम के थ्रू कह सकते हैं, बॉडी सरफेस के थ्रू बाहर कर दिया जाता है। Amoebocyte distribute oxygen with the mesenchyma and carry away carbon dioxide. यानी कि जो Porifera या स्पॉन्ज के अंदर अमीबोसाइट्स होता है वो क्या करता है, वो ऑक्सीजन को डिस्ट्रीब्यूट करता है और साथ ही साथ आपका कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करने का भी काम करता है। और उसके बाद वो पानी में मिक्स होने के बाद उसको कहाँ से बाहर कर देता है, ऑस्कुलम के थ्रू ही CO2 को, जैसे आपको फिगर में भी दिख रहा है इस तरीके से CO2 बाहर हो जाता है। यानी कि ऑक्सीजन यहाँ से आया और ऑस्कुलम की तरफ बाहर हो गया। ऑस्ट्रिया से पानी अंदर आया, पानी के साथ ऑक्सीजन भी आया और फिर ऑस्कुलम के थ्रू पानी भी बाहर जाता है और वहीं से आपका वेस्ट मटेरियल भी जाता है और वहीं से आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी जा रहा है। इस तरीके से आपको तीनों प्रोसेस का समझ में आ गई, क्योंकि आपको भी पता है कि स्पॉन्ज के अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन भी प्रेजेंट नहीं होता है, इस वजह से ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पिछली वीडियो में सब कुछ बताया गया है। तो ठीक है, यहीं पे इसकी कहानी खत्म, टाटा बाय बाय। अब हम थर्ड टॉपिक की तरफ यानी कि थर्ड फाइलम की तरफ चलते हैं।
अब बात करते हैं थर्ड फाइलम की, तो थर्ड फाइलम आपका सेलेंट्रेट्स है। अब इसके अंदर क्या है वो देख लीजिए। सेलेंट्रेट्स के अंदर भी सेम कहानी है, सेम लाइन है, सब कुछ वही है। इसके अंदर भी Respiration के लिए कोई आपका स्पेशल, कोई आपका स्पेसिफिक, स्पेसिफिक माफ़ कीजिएगा, ऑर्गन नहीं होता है, यानी कि कोई एक विशिष्ट, एक पर्टिकुलर उसी के लिए ऑर्गन नहीं होता है। इसमें भी Excretion की प्रोसेस उनकी बॉडी सरफेस के ही थ्रू या कह सकते हैं डिफ्यूज़न के ही थ्रू होती है। अब आइए देखिए, Coelenterates do not have a sensory organ, इनके अंदर सेंसरी ऑर्गन भी नहीं होता है। Respiration और Excretion की प्रोसेस सिंपल डिफ्यूज़न के थ्रू होती है और इनके अंदर उसी तरीके से सर्कुलेटरी सिस्टम भी एब्सेंट होता है, या आप कह सकते हैं सर्कुलेटरी ऑर्गन भी नहीं पाया जाता है। अब इसी चीज़ को चाहे आप ऐसे कह सकते हैं या छोटे में ऐसे कह सकते हैं कि there are no circulatory, respiratory और एक्सक्रेटरी ऑर्गन इन सेलेंट्रेट्स, यानी कि ना तो इसमें सर्कुलेटरी ऑर्गन होता है, ना ही रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है और ना ही एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है। यही इसकी कहानी है, यहाँ पे कहानी खत्म। The outer body surface is responsible for respiration and excretion. ठीक है, जो इसकी आउटर बॉडी सरफेस होती है वही Respiration के लिए, वही Excretion के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। हमको भी पता है क्योंकि हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा है, वहाँ पे हमने समझा था, वहाँ पे हमने देखा था कि किस तरीके से सेलेंट्रेट्स के अंदर Excretion के लिए कोई एक स्पेसिफिक या विशिष्ट ऑर्गन नहीं होता है और वो प्रोसेस इसमें बॉडी सरफेस के थ्रू होती है। उसी तरीके से इसमें रेस्पिरेशन के लिए भी कोई स्पेशल ऑर्गन नहीं होता है, कोई विशिष्ट ऑर्गन नहीं होता है। इसी वजह से इसमें भी यह प्रोसेस इनके बॉडी सरफेस के थ्रू होती है। कहानी खत्म, हमें बात समझ में आ गई, काहे लिए हमको परेशान कर रहे हैं। बाकी आपको हम बता दे रहे हैं, आज हम आपको नोट सिर्फ हिंदी में नहीं दे पाएंगे, इंग्लिश में देंगे। आज हम बहुत थक गए हैं, मन बहुत एकदम उदास उदास सा है, इसलिए लिखने का मन नहीं कर रहा है। एक भाषा में हमने लिख दिया है, दूसरी भाषा बची हुई है, उस भाषा में हम अगली वीडियो में आपको वो नोट्स प्रोवाइड करा देंगे ना, तो इसलिए हमें माफ़ कर दीजिएगा। अगर मान लीजिए मन बदल गया तो हम हिंदी में कुछ लिख देंगे, लेकिन ज़्यादा प्रोवाइड नहीं करा पाएंगे, इसके लिए हमें माननीय शब्दों से सम्मानित नहीं करिएगा ना। तो देख लीजिए थोड़ा सा और कि किस तरीके से ये एब्जॉर्ब करता है। वैसे तो आप ये नॉर्मली कह सकते हैं कि बॉडी सरफेस के थ्रू एब्जॉर्ब हो जाता है, लेकिन थोड़ा डिटेलिंग देखना चाहते हो तो देख लीजिए क्या होता है कि ये ऑक्सीजन सबसे पहले एब्जॉर्ब किया जाता है स्किन के द्वारा, जिसे हम एक्टोडर्म के भी नाम से जानते हैं। तो हमको पता है स्किन बॉडी सरफेस की फर्स्ट लेयर है, उसके थ्रू ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब किया जाता है और इसे हम एक्टोडर्म के भी नाम से जानते हैं। फिर ये ऑक्सीजन आपकी सेकंड लेयर के पास जाता है, जिसे हम एंडोडर्म के नाम से जानते हैं, क्योंकि वो अंदर वाली लेयर होती है। और ये कॉमन सी बात है, हमें पता भी है जो बाहरी लेयर और अंदर लेयर को क्या क्या कहते हैं, वो हमें समझ में भी आता है। फिर उस ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का यूज किया जाता है और उसके बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, यानी कि जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है, उसको बाहर ले आके रिलीज कर दिया जाता है। यही छोटी सी कहानी है, हमको कहाँ आपको सुनानी है, आप तो खुद ही इंटेलिजेंट है, खुद ही समझ जाएंगे। ये ये छोटी सी कहानी है, कहाँ आपको सुनानी है, राइमिंग थोड़ा सा लग रहा था। ठीक है, आगे देखते हैं। तो इस तरीके से सेलेंट्रेट वाले भैया से भी हमारा पीछा ख़त्म होता है। यहाँ पे इनकी कहानी ख़त्म होती है, इनको भी हम प्रणाम कहते हैं। आप जाइए घूम फिर के आइए। अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक पे, जिसका नाम है प्लेटीहेलमिन्थिस। अब हम इसमें भी आपको बताएंगे, आप कहेंगे क्या मजाक उजाक करते हैं, क्या हर जगह एक ही चीज़ बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं। बात ये सही है, लगभग मजाक ही समझिए, क्योंकि इसके अंदर भी कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं होता है, कोई फंक्शन नहीं होता है, कुछ वैसा विशेष नहीं है, या इसके अंदर रेस्पिरेशन के लिए कोई स्पेशल ऑर्गन हो जो रेस्पिरेशन की प्रोसेस में हेल्प करता हो, कुछ नहीं है। तो आप फिर से वही कहेंगे, फिर से वही मजाक, फिर से वही लाइन, अरे कुछ तो लाइन चेंज कर लीजिए, रटा रटाया बोल रहे हैं, क्या कर सकते हैं हम, लाइनें नहीं है, कुछ बदलना ही नहीं है, इसी वजह से कह रहे हैं। बहुत सिंपल टॉपिक है, एक बार चीज़ों को समझ लेंगे, अच्छे से जान लेंगे। लिखने के लिए तो इतना कुछ है आपके पास, इतना कुछ है कि कुछ कहना नहीं है। वो तो हम थोड़ा कंजूस इंसान हूँ, थोड़ा हिंदी ना लिखने का मन करता, नहीं तो बताता कि कित-, कितना कुछ लिख सकते हैं। मतलब एक एक टॉपिक के अंदर इतना कुछ लिखने के लिए है कि कभी आपको लिखने में कमी नहीं आएगी। एक बार बस चीज़ों को समझ जाइए, उसके बाद अन्य मन्य लिख सकते हैं, जितना मन आए उतना लिख दीजिए।
तो इसमें भी कोई खास कुछ है नहीं, इसमें भी प्रोसेस मतलब इसमें भी Respiration की प्रोसेस वही आपके जनरल बॉडी सरफेस के डिफ्यूज़न के थ्रू होती है, या कह सकते हैं जो आउटर मेम्ब्रेन सबसे बाहरी मेम्ब्रेन होती है उसके थ्रू होती है, यानी कि अब एक तरीके से यही कह रहे हैं कि बॉडी सरफेस के थ्रू होती है, डिफ्यूज़न के थ्रू होती है, कोई लाइन में कोई चेंजेस नहीं है, वही हाल है। ऑक्सीजन अंदर आएगा, सी ओ टू जो आपका वेस्ट मटेरियल है एक तरीके से वो बॉडी से बाहर कर दिया जाता है। सभी इंसान के लिए Respiration इंपॉर्टेंट है, सभी जानवरों के लिए, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए इम्पोर्टेंट है, तो इसी वजह से ये लोग Respiration कर रहे हैं। अब जिनके पास इस चीज़ के लिए कोई स्पेशल ऑर्गन नहीं है, कोई एक खास ऑर्गन अंग नहीं है, वो लोग आपके Respiration की प्रोसेस बॉडी सरफेस के थ्रू कर लेते हैं, क्योंकि भैया Respiration तो करना ही है, अगर जीना है तो Respiration करना ही है। तो इसलिए चाहे कोई भी कंडीशन हो, ऑर्गन हो चाहे ना हो, भगवान बनाए हो चाहे ना हो, लेकिन करना तो है भैया, जीना है तो करना तो पड़ेगा ही। अब हम बहुत थक चुके हैं, सोच रहे हैं चुपचाप से फनवा काट के सो जाएं, लेकिन क्या बताएं 20 मिनट कंप्लीट नहीं हुआ है। तो देखिए तब हम बात करते हैं अपने अगले, आपके अगले फाइलम की, ठीक है, Invertebrates के अंदर आने वाले अपने अगले फाइलम की। अब उसे क्लियर करेंगे। सच बता रहे हैं मेंटली तौर पे हम बहुत थक गए हैं, पता नहीं कहीं लिए ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि दहिया टूट रही है, एक एक अंग अंग जुड़ जुड़ के टूट रहा है। या तो हमको रेस्ट ले लेना चाहिए था, या तो मर जाना चाहिए था, कुछ अच्छा करना चाहिए था। चलिए अब काम की चीज़ मिल गई है। जैसे एनिलीडा की बात की जाए, जैसे इस तरीके के जो फाइलम होते हैं उनके अंदर जो आने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर Respiration के लिए विशिष्ट ऑर्गन, स्पेशलाइज्ड ऑर्गन प्रेजेंट होता है, यानी कि उनके अंदर Respiration की प्रोसेस करने के लिए कुछ ऑर्गन होता है जिनके थ्रू वो अपनी Respiration की प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अब आई ना काम की बात, वरना इससे पहले तक तो आप बस वही बॉडी सरफेस बॉडी सरफेस वही का वही लेके पड़े हुए हैं। आप जाके थोड़ा कोई ऑर्गन वाली बात आई जहाँ पे किसी ऑर्गन के थ्रू Respiration की प्रोसेस की जा रही है, तो इसमें भी एनिलीडा के अंदर भी या Annelids के अंदर भी आपकी जो Respiration की प्रोसेस है कुछ Annelids के अंदर स्किन के थ्रू, यानी कि वही बात हो गई कि बॉडी सरफेस के ही थ्रू, यानी कि अपनी त्वचा के थ्रू, मतलब त्वचा के थ्रू, माफ कीजिएगा, उसके थ्रू आपका Respiration की प्रोसेस होती है। जबकि कुछ आपके Annelids के अंदर ये प्रोसेस गिल्स के द्वारा होती है। गिल्स यानी कि आप एक तरीके से कह सकते हैं जो मछलियों में देखने को मिलता है, उस गलफड़ों के थ्रू यानी कि गिल्स के थ्रू Respiration की प्रोसेस देखने को मिलती है। तो अब अगर आपसे कहा जाए कि मोटा मोटा आपने क्या समझा, सौ बात की एक बात क्या हो गई, सौ बात की एक बात सिर्फ इतनी सी है, मोटा मोटा हमने सिर्फ इतना सा समझा है कि Annelids के अंदर दो तरीके से Respiration की प्रोसेस हमने देखी है। कुछ ऐसे Annelids होते हैं यानी कि इस एनिलीडा फाइलम के अंतर्गत आने वाले कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके अंदर Respiration की प्रोसेस स्किन के थ्रू यानी कि कह सकते हैं
मोटा मोटा बॉडी सरफेस के थ्रू होती है और कुछ के अंदर गिल्स के थ्रू होती है। ठीक है, यही सिंपल सी बात है, हमें समझ में आ गई है। यहीं पे हम इसकी कहानी खत्म करेंगे। बाकी अब चीज़ों को पढ़ पढ़ के आपको एक एक लाइन समझा दे रहा हूँ।
जैसे in earthworm the respiratory mainly occurred of perform through skin called as a cutaneous respiration, यानी कि जो अर्थवॉर्म होता है, यानी कि जो आपका केचुआ है, उसके अंदर रेस्पिरेशन की प्रोसेस स्किन के थ्रू, यानी कि अपनी बॉडी सरफेस ही कहेंगे एक तरीके से। स्किन क्या है, सबसे आपकी ऊपरी लेयर है, तो आप कह सकते हैं बॉडी सरफेस या चुपचाप से स्किन कहिए ना भैया, क्या ही दिक्कत है। तो केचुए के अंदर रेस्पिरेशन की प्रोसेस स्किन के थ्रू होती है, इसी वजह से इसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन के भी नाम से जाना जाता है। क्योंकि क्यूटेनियस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जो ऊपरी जो लेयर होती है क्यूटिकल की लेयर, यानी कि आपकी स्किन वाली लेयर, इसी वजह से उसे हम क्यूटेनियस रेस्पिरेशन के भी नाम से जानते हैं। और क्यूटेनियस रेस्पिरेशन उसे कहते हैं जिस ऑर्गेनिज्म के अंदर रेस्पिरेशन की प्रोसेस उनकी स्किन के थ्रू, उनकी ऊपरी सरफेस के थ्रू होती है। ऐसे रेस्पिरेशन को क्यूटेनियस रेस्पिरेशन के नाम से जानते हैं। यही सिंपल सी बात है, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं, देखते हैं। ऐसे फ्लो में बोलने में बड़ा मज़ा आता है भैया, बहुत एकदम आत्मा तृप्त हो जा रही है, थोड़ा थोड़ा मन लग रहा है, वरना अब तक एकदम बोरिंग से परेशान हो गया था। Blood earthworm contain respiratory pigment haemoglobin in a dissolve state in its plasma, यानी कि जो आपके केचुआ का ब्लड होता है, जो केचुए के बॉडी के अंदर ब्लड बह रहा है, अर्थवर्म की बॉडी के अंदर ब्लड बह रहा है, वही रेस्पिरेटरी पिगमेंट को कंटेन करता है, अपने साथ रखता है। यानी कि जो हीमोग्लोबिन है वही ऑक्सीजन को कैच करता है। हमें पता है कि ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है, यही हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को ले जाने का काम इंसानों के अंदर भी करता है। उसी तरीके से केचुए के अंदर भी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करता है या ऑक्सीजन को अपने साथ कैरी करके लेके जाता है। चूंकि हीमोग्लोबिन आपस में एक तरीके से रिएक्ट करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेते हैं, यानी कि आपका हीमोग्लोबिन प्लस ऑक्सीजन आपस में कंबाइन होके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जो आपका ऑक्सीजन है वो ब्लड के थ्रू आपकी पूरी बॉडी में घूम जा रहा है, और इस तरीके से जो ब्लड है वो पूरी बॉडी में घूमता है, तो आपके जो ऑक्सीजन है वो पूरी बॉडी में आपका पहुंच जाता है, जिस तरीके से हमारे अंदर होता है। और जो फिर आपका कार्बन डाइऑक्साइड है उसको भी बाहर करने का काम भी ब्लड ही कर देता है, जिस तरीके से वो भी हमारे अंदर होता है। ब्लड ही कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करता है, ऑक्सीजन को अंदर ले जाने का काम करता है। ये चीज़ें आपके माइंड में पूरी तरीके से बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए। एक तरीके से इंसानों जैसा ही हाल है, बस फ़र्क यह है कि इनमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन के रूप में गिल्स वर्क कर रहे हैं और गिल वर्क नहीं करता है, तब ऐसी कंडीशन में उनकी त्वचा के थ्रू, उनके स्किन के थ्रू ये प्रोसेस हो जाती है। हमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। तो आज की बस यहीं पे वीडियो ख़त्म करते हैं, उतना खास मन नहीं था, यहीं पे कहानी ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसके हिंदी नोट्स भी दे दूंगा, अच्छे से कंप्लीट करा दूंगा, जो बचा कुचा है उसको भी समझा दूंगा। कोई दिक्कत परेशानी होगी प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। Tata bye bye.